सो हेलो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक सीलिंग फ़ैन है, जो इसमें जब इसमें प्रॉब्लम ये है दोस्तों, जब इसमें दो सौ बीस वोल्ट दिया जाता है तो इसमें घू घू का आवाज़ आता है और स्लो मोशन में चलता है। तो यदि इस तरह का प्रॉब्लम आपके पंखे में हो, जैसे कि आजकल के पंखे में दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम ज़्यादा हो रहा है कि इसमें कंडेंसर ख़राब हो जा रहा है, या तो इस इसमें दो सौ बीस वोल्ट देते हैं देते हैं तो कभी उल्टा नचता है, तो कभी फिर से प्ल, आ, मतलब कि दो सौ बीस वोल्ट देते हैं तो कभी सीधा नचता है तो कभी उल्टा नचता है, और नचता भी है तो कभी स्लो नचता है और कभी घू घू का आवाज़ कर आवाज़ करते हैं, यानी कि भन भन का आवाज़ करके रह जाता है। तो इसी तरह का प्रॉब्लम इस पंखे में है दोस्तों। तो चलिए मैं इस इस पंखे में दो सौ बीस वोल्ट देकर आपको दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों मैं इस पंखे में दो सौ बीस वोल्ट आपको देकर दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ माइक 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 को मैं यहाँ पे रख देता हूँ, क्योंकि जब ये पंखा भन भन आवाज़ करे तो आपको सुनाई दे। तो मैंने इस तरह से यहाँ पे रख दे रहा हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे सीरीज सीरीज बोर्ड है मेरे पास, ये देखिए मेरे पास ये वाला जो है सीरीज बोर्ड है। ये देखिए आपको यहाँ बल्ब लगा हुआ है, इसको आप टच कीजिए तो ये देखिए एल ई डी बल्ब ग्लो हो रहा है। ये देखिए इसमें मैं लाइन दे रहा हूँ। तो ये वाला जो हमारा जो रेड वाला जो है कॉमन है, और बाकी ये जो दोनों है ये लो ब्लैक रनिंग का है और स्टार्टिंग का है। तो ये देखिए ये देखिए सिर्फ ये देखिए ये देखिए ये देखिए अभी इस तरह से घूमा था, देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए हिल रहा है दोस्तों। तो इसी तरह के प्रॉब्लम को कैसे रिपेयर करते हैं आइए इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों इसी इसी तरह के प्रॉब्लम को कैसे रिपेयर कर सकते हैं, तो चलिए इसमें आप हम लोग सीखते हैं कि कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले करना यह है, मैं एक डिजिटल मल्टीमीटर को ले लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं एक डिजिटल मल्टीमीटर ले लिया हूँ। और दोस्तों चलिए यहाँ पे आप देख लेते हैं, ये हमारा जो है पहले यहाँ पे कंडेंसर का जो वायर है, यानी जो कैपेसिटर का जो वायर है, यहाँ पे ये देखिए कैपेसिटर के वायर को यहाँ से इस तरह से निकाल लेते हैं। सबसे पहले निकाल लेने के बाद यहाँ से वायर को छुड़ा देना है। अब देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो प्रॉब्लम क्या, सबसे पहले कंडेंसर को चेक करना है। तो ये देखिए कंडेंसर का वायर यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जला हुआ है। कंडेंसर का वायर जो कि है यहाँ पे जला हुआ है और जल कर जो यहाँ पे जो वायर जो है मतलब गल कर बीच से हट हट गया, थोड़ा सा गैपिंग हो गया। ये देखिए इसको इस तरह से तीरिएगा तो टूट जाएगा। ये देखिए टूट रहा है, यानी यहाँ से जो है वायर का जो यहाँ कनेक्शन जो है टूट गया था।
मतलब वायर जो है गल गया था। इस इस कंडेंसर जो हमारा जो है ओके है, ठीक है। अब ये देखिए मल्टीमीटर को अब ले लेना है, अब इसको बजर वाले मोड पर सेट कर लेना है। इस तरह से बजर वाले मोड पर सेट करने के बाद यहाँ मल्टीमीटर को इस तरह से पंखे को थोड़ा घसका लेते हैं, इस तरह से यहाँ पे रखते हैं। अब ये देखिए इसको दोनों प्रोब के एक बार टच कीजिए वायर को, तो टी टी का आवाज़ आएगा। तो समझिए हमारा मल्टीमीटर जो है बजर वाले मोड पर है। तो अब देखिए इसमें करना क्या है, एक बार इसको नचा कर देख लेना है कि बेयरिंग तो जाम नहीं है। ये देखिए एकदम बेयरिंग फ्रीली मूव कर रहा है। ये देखिए मैं एक बार हल्का सा इसे रोटेट कर दिया और काफ़ी देर तक नच नचता रहेगा। ये देखिए यानी बेयरिंग जो है हमारा ओके है, बेयरिंग जो है हमारा ओके है। अब देखिए इसमें चेक क्या करना है, ये जो तीनों वायर है इसमें तीनों वायर, इसमें ये रेड वायर जो है कॉमन है और ये येलो है रनिंग का है और ये जो है स्टार्टिंग का है। तो अब देखिए इसको, ये जो हमारा कंटिन्यूटी मोड पे जो रखा हुआ है यानी कि ये बजर वाले मोड पर, अब इसको एक वायर रखेंगे कॉमन पे। मल्टीमीटर के कोई एक वायर को, चाहे रेड वायर रखो या तो ब्लैक वायर रख देते हैं मल्टीमीटर के कॉमन पर, अथी ये सीलिंग फैन के कॉमन पर रख दिए। कॉमन पर एक रखने के बाद एक एक बार टच करेंगे येलो वायर पर, एक बार टच करेंगे ब्लैक वायर पर। तो सबसे पहले येलो वायर पर टच कर लेते हैं। ये देखिए कंटिन्यूटी हमारा कितना शो कर रहा है, one ninety one ninety seven या फाइव इसके आसपास शो कर रहा है। तो कंटिन्यूटी इसका शो कर रहा है दोस्तों कितना, one ninety one ninety one ninety मतलब कि दो सौ के आसपास समझ लीजिए। और ये देखिए एक बार ब्लैक में टच कीजिएगा तो कितना दो सौ सत्तर शो कर रहा है। ये उसमें शो कर रहा था दो सौ के आसपास, और इसमें शो कर रहा है दो सौ सत्तर। तो हमारा दोनों में कंटिन्यूटी शो कर रहा है। तो यानी कि कंटिन्यूटी शो कर रहा है, तो हमारा इस कंटिन्यूटी शो कर रहा है तो इसका मतलब ये समझिए कि ये जिसमें जो कॉइल का यूज किया गया है, मतलब कि इसमें जो स्टेटर सीलिंग फैन का जो स्टेटर होता है उसमें कॉइल वाइंडिंग किया जाता है। तो कॉइल जो वाइंडिंग किया हुआ है वो एकदम ओके है, परफेक्ट है, कॉइल कहीं से नहीं टूटा है, नहीं जला है, ओके कंडीशन में है कॉइल। और कॉइल को चेक करने के लिए एक तरीका और मैं बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ इस ये जो है मतलब कि ये वाला जो सीरीज बोर्ड से मैं इसमें दो सौ बीस वोल्ट देता हूँ। ये देखिए तो वही जब वो थोड़ा पीछे मैं दिखाया था कि सीरीज बोर्ड मेरा वो वाला था, तो उसी सीरीज बोर्ड में मैं वापस से इस वायर को मतलब कि खोस दिया हूँ। और खोसने के बाद इसे दिखाता हूँ। इसमें दो सौ बीस वोल्ट दे देकर पता किया जा सकता है कि हमारा कॉइल जो है ओके है या ख़राब है। इस सीरीज बोर्ड में जब भी लगाना है मतलब वायर को लगाइए। तो ये देखिए जब भी यूज कीजिए सीलिंग फैन के रिपेयर करने में या किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हो तो उसको रिपेयर करने के लिए सीरीज बोर्ड का जरूर यूज करें। तो ये देखिए एक बार मैंने कॉमन पर रख दिया है और एक वायर एक वायर रखेंगे येलो वायर पर और ब्लैक वायर पर। तो ये देखिए यहाँ पे रखें तो कंटिन्यूटी शो करा, यानी कि एल ई डी बल्ब हमारा जलेगा। ये देखिए यहाँ पे रख दिए हैं, एक येलो पर रखें, एक ब्लैक, एक रेड पर रखें और एक येलो पर रखें। तो हमारा एल ई डी ये जो हमारा सौ वाट का जो बल्ब है जो जल गया, ये देखिए जल गया। अब एक बार रखेंगे येलो पर तो रखेंगे, रेड पर तो रखेंगे ही, और एक बार रखेंगे ब्लैक पे। ये देखिए ब्लैक पर रखें तो ये क्या हो रहा है, यानी कि एल ई डी ये हमारा जो सौ वाट का जो एल ई डी ये सौ वाट का जो बल्ब है वो जल रहा है। तो वो जल रहा है तो यानी कि हमारा जो कॉइल जो है ओके। एक बार टच कर लेंगे ब्लैक पे और पीला पे, तो इस पे टच कीजिएगा, इस रनिंग और स्टार्टिंग वायर पर टच कीजिएगा तो उसमें जो एल ई डी हमारा जो बल्ब जो, जो है सौ वाट का एकदम कम जमेगा, कम जलेगा। ये देखिए एकदम न के बराबर, ये देखिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा कैमरे में, गौर से देखिएगा तो दिखाई दे देगा। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे ये जो फिलामेंट है, ये वाला फिलामेंट है यहाँ पे, गौर कीजिएगा। तो चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब, अब वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो में इन तक जरूर बने रहिए। इसको कैसे रिपेयर करते हैं आगे भी मैं आपको दिखाता हूँ। इसको एकदम चला कर दिखाएंगे दोस्तों, बिना पंखे को खोले ही। तो ये देखिए इस यहाँ पे जो कंडेंसर वाला वायर था इसको छील लेते हैं और छील के इसमें वापस से लगा देते हैं। तो दोस्तों ये देखिए कंडेंसर का वायर को जो मैंने छील लिया और छील के इस पर स्लिप चढ़ा देता हूँ ताकि इसे बॉडी में जब इसे कट पीस से वायर जो टच हो तो करंट नहीं आए। तो ये देखिए इस पे इस तरह से यहाँ पे वायर को छील कर जोड़ लिया था, जोड़ने के बाद इस पर स्लिप चढ़ा देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसको मैं लगा लिया हूँ। अब देखिए इसमें जोड़ना क्या कैसे है। अब ये देखिए सीलिंग फैन का ये जो तीन वायर निकला हुआ होता है कॉमन, ये रेड वायर कॉमन हो गया, ये जो एक रनिंग का हो गया और एक स्टार्टिंग का हो गया। तो इस रनिंग और स्टार्टिंग का वायर जो इसमें कंडेंसर का कनेक्शन कर देंगे, इस तरह से कनेक्शन कर देना है जो कि मैं कर रहा हूँ। इस तरह से कनेक्शन करने के बाद अब ये देखिए मल्टीमीटर का यूज करना थोड़ा सा, यदि आप लाइन से चेक नहीं करना चाहते हैं तो, तो ये देखिए एक वायर तो कॉमन पे रखना है, कॉमन पे मैंने रख लिया। अब ये अभी रनिंग और स्टार्टिंग का जो दो वायर है येलो और ब्लैक, इस पे बारी बारी से रखिए। एक एक बार मैंने ब्लैक पे रखा तो कंटिन्यूटी कितना आ रहा है दो सौ सत्तर, एक बार इस पे रखा तो एक सौ अंठानवे, यानी कि जिस वायर पे कंटिन्यूटी कम आए ना उसी पे दो सौ बीस वोल्ट देना। एक एक कॉमन पर एक कॉमन में दो सौ बीस वोल्ट देना है, एक मतलब दो सौ बीस वोल्ट का एक वायर कॉमन पर देना है यानी रेड वायर पर, और एक इस पे इस पे कंटिन्यूटी कितना आया वन नाइन्टी, ये देखिए वन नाइन्टी सेवन, यानी कि इस पे कंटिन्यूटी कम आ रहा है और इस पे आ रहा है दो सौ से ऊपर आ रहा है, यानी इसे दो सौ सत्तर आ रहा है और इस पे वन नाइन्टी सेवन आ रहा है। यानी इस, इस मतलब इन दोनों वायर का कंटिन्यूटी जो है कम आ रहा है, तो इसमें इसमें और इसमें दो सौ बीस वोल्ट दे देंगे, इस पे नहीं देंगे। तो इसको उसी तरह से इसमें लगा देते हैं इस पंखे में इस तरह से।
लगा देते हैं, इसको पैर से इस तरह से धर लेते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह से मैं भी ये जो वायर मतलब जिसका कंटिन्यूटी ज़्यादा आ रहा था उसको वायर मैंने बीच में डाल दिया है, क्योंकि उसका कोई अब काम नहीं है, उसमें दो सौ बीस वोल्ट देना तो है नहीं, देना है कि इसमें एक कॉमन वायर में और एक येलो वायर जिसका कंटिन्यूटी कम था उसका उसमें, यानी कि जिसका कंटिन्यूटी कम है वो जो हो गया हमारा स्टार्टिंग का वायर हो गया। ये बात ध्यान दे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सीलिंग फैन में जिसका कंटिन्यूटी कम आता है वो हमारा स्टार्टिंग का वायर कहलाता है। तो इसका कनेक्शन हो गया है। अब इसमें कॉमन का वायर जोड़ देते हैं। कॉमन का वायर इस तरह से स्क्रू को खोलकर इस तरह से पहले इसको दाब दीजिए, दाबने के बाद इस तरह से इसको डाल दीजिए। यहाँ पे पेच को थोड़ा सा और ढीला करेंगे और ढीला कर कर इस तरह से लगा देंगे। तो इस तरह से मैंने वायर को डाल दिया और इसको पेच को कस देते हैं। तो पेच जो कि जो कि हो गया, कसा गया दोस्तों। टाइटली कस दीजिए ताकि दिक्कत नहीं हो। तो इस तरह से कसा चुका है, <clears throat> कसा गया है। अब देखिए अब इसमें दो सौ बीस वोल्ट देकर मतलब देंगे, जाहिर सी बात है इसमें लाइन देंगे दो सौ बीस वोल्ट तभी तो पंखा ये चलेगा। तो चलिए इसमें दो सौ बीस वोल्ट दे देते हैं, मल्टीमीटर को कर देते हैं साइड। अब ये हमारा रहा दो सौ बीस वोल्ट का वायर, आपको दिखाता हूँ। ये रहा दो सौ बीस वोल्ट का वायर, ये वही सीरीज सीरीज बल्ब वाला सीरीज बल्ब सीरीज बोर्ड में से दो सौ बीस वोल्ट मैं लिया हूँ। अब ये देखिए इसमें टच कर रहा हूँ, मतलब यहाँ पे इस पे मतलब कि इस पे और इस पे, इस पे और इस पे दोनों पर टच करूँगा। तो ये देखिए पहले बॉडी में करंट चेक कर लेते हैं दोस्तों। इस तरह से एक बार रखना है, कॉमन पे एक बार रख लीजिए। कॉमन पर रखने के बाद इसमें देखिए इस नट इसमें यहाँ पे जो कसो इस तरह से इस तरह में इसमें ठेकाइए तो कोई करंट मतलब कि हमारा बल्ब जो है नहीं जल रहा है, तो इसका मतलब करंट बॉडी में जो है नहीं आ रहा है। ये देखिए इसमें मतलब कि लाइन दिए तो काफ़ी तेज़ी से रोटेट किया। एक बार फिर से देख लेते हैं दोस्तों, ये देखिए। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसमें जो है ये जो वायर है इसी में लगा देंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे इस फैन में इस तरह से ये वाला जो डंडा है लगा हुआ होता लगा हुआ था ऑलरेडी, और इसमें इस वायर का कनेक्शन कर देते हैं क्योंकि इसमें ऑलरेडी वायर दिया हुआ था तो मैं अपना वायर क्यों जोड़ूं, ठीक है, इसीलिए इसमें यहाँ पे कनेक्शन कर देता हूँ। तो आपको कैसे इस सब का मतलब कि इसको ये डंडा जो है नहीं लगाने आता है तो आप कमेंट करिए, इसका इस पर भी एक वीडियो मैं बना दूंगा।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि फाइनली यहाँ पे मैंने इस पे डंडा को जो है लगा दिया हूँ। अब ये देखिए डंडे लग डंडा जो हमारा लग चुका है। अब देखिए इसमें चलिए लाइन देख करके आपके दिखा दिखा देता हूँ, तो आपको गौर कीजिएगा। ये देखिए, तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों यहाँ वीडियो करते हैं समाप्त।